औरत को आमतौर पे घर की इज्जत समझा जाता है। अगर कभी किसी औरत के साथ कोई हादसा हो जाए तो ये ना सोचते हुए कि उस औरत पर क्या बीत रही होगी, आमतौर पे लोग ये सोचते हैं कि परिवार की आबरू, परिवार की इज्जत लुट गई। आपकी बेटी की भावनाओं से बढ़कर लोग क्या सोचेंगे, ये ज्यादा जरूरी क्यों हो जाता है? नमस्कार, मैं Divyanka Tripathi Dahiya crime patrol Satark women against crime की श्रृंखला में आपका स्वागत करती हूँ। हमारी आज की कहानी लड़कियों की इज्जत के साथ खेलने वाले कमजर्फ लोगों और सच्चे हादसों पर आधारित है। हमारी आज की कहानी ये सोचने पर मजबूर करेगी कि लड़कियों के साथ जो हादसे हो रहे हैं उन्हें देखने का हमारा नजरिया क्या सही है या गलत है, और क्या इस नजरिए को बदलने की जरूरत है? ऐसे क्राइम में विक्टिम को ही जज करना क्या हमें ज्यादा बड़ा क्रिमिनल नहीं बना देता?
शुभ्रा देखो तो का फोन।
তুমি দেখো।
हेलो, हाँ बोलो। शायद फोन बंद करके रखा हुआ है उसने। रियाज कर रही है ना? हाँ हाँ रियाज कर रही है। क्या? कितने बजे? अरे हाँ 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 अभी आ जाएगी, मैं भेज रहा हूँ। हाँ हाँ। Mauli, अरे Mauli को गुरु पूर्णिमा के फंक्शन में जाना है।
क्या हुआ? মৌলিও না রিয়াজ করতে বসলে সব কিছু ভুলে যায়। আমি দেখছি। Mauli তাড়াতাড়ি কর, फंक्शन के लिए लेट हो जाएगी।
अरे नहीं लेट होंगी माँ, चिंता मत करो, पंद्रह मिनट में पहुंच जाऊंगी मैं।
माथा खराब नाকি, ऐसे जाएगी? खोलो।
अरे आ रहा हूं दस मिनट के अंदर। हाँ बाबा पक्का, आ, फोन करता हूं। आहा কত মিষ্টি লাগছে। अरे बस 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 बस, देखना आज हमारी बेटी ना छा जाएगी।
হুম, থাক থাক থাক,
बेटा स्टेज पर गाना गाते हुए देखने का ना मेरा बहुत मन था।
हमारा प्रोग्राम नेट पे लाइव आने वाला है।
सच? फिर हम दोनों देखेंगे।
चलो।
हमें आशिमा,
হ্যাঁ এসো। दुर्गा दुर्गा,
Best of luck.
thank you Baba, bye.
Bye. क्या हुआ, आप इतना खुश नहीं है?
नहीं नहीं बहुत खुश हूं। बेटी का बाप हूं ना, उसकी चिंता सताई रहती है बस।
और बस बस दादा यहीं रोक दो।
Hi sexy.
डरा ही दिया तूने।
अरे जब मैं बोल रही हूँ तो तू इतना घबरा रही है, कोई हैंडसम हंक मिलेगा तो क्या करेगी?
तू चुप रह और अब चल।
সত্যি গো। চলো ডিনার লাগিয়ে দিই। হ্যাঁ তোমার।
Mauli आ जाए।
আরে কিন্তু ও তো গুরুজির বাড়িতে খেয়ে আসবে।
नहीं नहीं नहीं, Mauli के आने के बाद ही खाना खाऊंगा।
ঠিক আছে।
Bye sexy.
Hi Mauli. Mauli, ये कार्ड नहीं, मेरी फीलिंग्स है, मेरे ड्रीम्स है। प्लीज़ इसे लेने से मना मत करना, please please. Thank you Mauli.
सोच।
बेटा बेटा डरते नहीं है, हम हैं ना तुम्हारे साथ।
Mauli बेटा, ये कैसे हुआ? इससे पहले इसे कभी देखा है उसे? एग्जैक्टली कहाँ पे हुआ था ये?
सेकंड लेन नहीं, थर्ड लेन।
को, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, चुप हो जा, चुप हो जा, चुप हो जा, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। ये ये लो, सो जा, सो जा बाबू, सो जा, सो जा, सो जा।
कहाँ जा रही हो तुम?
जिसने भी मेरी बेटी की ये हालत की है ना, उसे मैं छोड़ूंगी नहीं।
लेकिन हमें पता ही नहीं है कि वो कौन है।
Police ढूंढ निकालेगी।
अरे लेकिन हमारी बेटी का रेप नहीं हुआ है, तुमने खुद चेक किया है ना?
लेकिन उसने जो मेरी बेटी की हालत की है, उसे तो उसकी सजा मिलनी चाहिए ना।
उसकी सजा ऊपर वाला देगा। मैं जिंदगी भर अपनी अपनी बेटी को यह सजा नहीं भुगतने दूंगा। अगर तुम Police स्टेशन गई तो पता है क्या होगा? टीवी अखबार में खबर छपेगी, पूरी दुनिया हंसेगी। तुम्हें क्या लगता है हमारी बेटी सह पाएगी सब कुछ?
Mauli बेटा, अब कैसे फील कर रही है?
बेटा, तेरे साथ जो भी हुआ उसे भूल जा बेटा। देख हम हैं ना तेरे साथ, तुझे कुछ नहीं होगा।
कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ।
आप
हमारे पास एक कॉल आया था, कुछ दिन पहले आपकी बेटी के साथ कुछ हुआ था। आप मेरे साथ आइए। आप लोग रिपोर्ट दर्ज करवाइए और यकीन मानिए कि जिस किसी ने भी आपकी बेटी की हालत की है, हम उसे पाताल से भी खींच लाएंगे।
जब मेरी बेटी का रेप हुआ ही नहीं है तो फिर रिपोर्ट किस बात की? मैं अपने खानदान की ओर बदनामी नहीं करवाना चाहता हूँ।
आप गलती कर रहे हैं सर।
नहीं सर, मैं कोई गलती नहीं कर रहा हूँ। जहां तक मेरा ख्याल है इसकी रिपोर्ट लिखवा कर मैं गलती करूं। आपके लिए सिर्फ एक केस हो सकता है, लेकिन लेकिन मेरे लिए मेरी बेटी की जिंदगी, उसकी परवरिश, उसकी शादी, यही सब कुछ है। कोर्ट कचहरी के चक्कर में मैं मैं अपनी बेटी की आबरू और नहीं उछालना चाहूंगा। प्लीज।
कोर्ट कचहरी के चक्कर में फंस के अपनी बेटी की आबरू, खानदान का नाम नहीं उछालेंगे, ये कह के न जाने कितने माँ बाप अपनी बेटियों पे अत्याचार होने के बाद भी Police में कंप्लेंट नहीं करते। समाज क्या कहेगा का ये डर, यही हमारे समाज की सबसे कड़वी सच्चाई है और इससे अपराधियों को आश्रय मिलता है। उन्हें ये लगता है कि वो अपनी कुछ भी मनमर्जी कर सकते हैं। Mauli का केस रजिस्टर ना करवा के, उसके अपराधी को सजा ना दिलवा के Mauli के माँ बाप ने शहर की बाकी सब लड़कियों को खतरे में डाल दिया था। एक तरह से इसका अंजाम भयानक होना ही था।
हेलो, अरे मैं पहुंच भी गई हूँ, कहाँ हो तुम लोग? अच्छा ठीक है, मैं वहीं आ रही हूँ और तुम लोग जल्दी पहुंचो। Okay bye. दुपट्टा छोड़, छोड़ दुपट्टा, छोड़।
ओए ओए ओए, क्या कर रहे हो? ओए छोड़ उसे, छोड़।
ए,
कौन थे वो लोग?
पता नहीं।
You okay?
Yeah, okay.
चलो Police कंप्लेंट करते हैं।
अरे ऐसे मन चले ना रोज मिलते हैं, अब हर बार Police के पास जाने लगी तो पूरी जिंदगी निकल जाएगी। अरे ये कौशिक कहाँ रह गया अब?
पता नहीं।
आ गए साहब।
सॉरी यार, पता क्या
तेरी बाइक कहाँ है? तू तो कभी ऑटो से आता नहीं है।
अरे यार वो बाइक पंक्चर हो गई तो लेट हो रहा था, इसलिए ऑटो ले लिया मैंने।
चलो ना, अभी लेट हो रहा है,
लेट हो रहा है।
Such a fulfilling experience, no?
Yes, dude.
Hey, listen, uh, कल की rehearsal
Same time, same place.
चार बजे, same place, rooftop.
Right. See ya. Okay, bye.
Okay.
Bye.
Shohini, चलो तुम्हें घर छोड़ देता हूँ।
तुम क्यों परेशान हो रहे हो? I'll manage. पास में ही तो है।
Okay, Bye.
Bye. बाबा,
दीदी, शौभिक मामा तो घर पर नहीं है।
लेकिन इस वक्त कहाँ चले गए?
अब
The number you have called is currently switched off.
I miss you darling.
I miss you too.
बाबा, बाबा आप यहाँ क्या कर रहे हैं? आपको मना किया ना इनसे मिलने के लिए?
अब
बाबा मुझे आपकी कोई बात नहीं सुननी है, चलिए अब आप मेरे साथ।
Shohini,
Just shut up. आपसे मुझे कोई बात नहीं करनी है, बस एक रिक्वेस्ट है, प्लीज मेरे बाबा को बख्श दो आप। चलिए। संजय, संजय,
अच्छा सॉरी।
आपको इतनी बार मना किया फिर भी इस औरत से मिलने चले गए।
अरे बेटा, संध्या का फोन आया था, उसने कहा कि उसकी तबीयत बहुत ख़राब है, लेकिन वहाँ गया तो उसने शराब ऑफर कर दी। और तुम तो जानती हो बेटा, शराब के आगे मैं कितना कमज़ोर पड़ जाता हूँ।
बहुत अच्छे से जानती हूँ और इस चीज का वो फायदा उठाती है।
सॉरी।
It's okay. अब कल से हम डिनर साथ में करेंगे, मैं खुद बनाऊंगी आपके लिए, और आपको शराब किसी भी हालत में नहीं पीने दूंगी।
तुम मेरी बेटी नहीं माँ बन गई हो, माँ।
Juliet, since time immemorial, I have been contemplating to say something to you.
अबे गधे, बोलना I love you.
अबे मैं मैं करेगा या I love you बोलेगा?
बोल पाएगा आज? तू रहने दे, तुझसे नहीं होगा। गाइस मुझे नहीं लगता कि आज रिहर्सल हो पाएगी, हम लोग कल मिलते हैं, ठीक है? और तू प्रैक्टिस कर घर पे। हाय।
हाय, आज जल्दी फ्री हो गया ऑफिस से, सोचा तुम्हारे साथ टाइम स्पेंड करूं।
Not bad. हाँ
वो बेवकूफ तो तुम्हें I love you बोल नहीं पा रहा था, उससे अच्छा है मुझे ले लो उसके जगह।
तुम और एक्टिंग।
क्यों? Challenge. I love you Sohini.
एक मिनट। हाँ हाँ बाबा।
हाँ सोहिनी बेटा, तुम खाने में वेट मत करना, फ्री होने में काफी टाइम लगेगा मुझे।
अरे कभी ना कभी तो फ्री हो गई ना।
लेकिन बहुत लेट हो जाएगा बेटा।
कितना भी लेट हो जाए डिनर हम साथ में ही करेंगे, ठीक है?
ठीक है ठीक है, तुम मानने वाली नहीं हो। Okay
bye. Hello, हाँ ओके बाय।
Sir ये सोहिनी है, न्यूज़पेपर वाला बॉडी देखे আমাদের फोन করেছিল।
बाकी घर वाले का?
सर बाप बेटी और दूर का एक भाई, यही तीन लोग रहते थे।
ये दूर का भाई कौन है?
सर बहुत ही गरीब परिवार से है, देखभाल करने के लिए बुलाया गया था, नौकर जैसे ही समझ लीजिए।
यहां से गिर के कोई मर तो नहीं सकता।
राइट, मुझे भी ऐसा लगता है।
आशे पाशे कोनो सी C T V आई विटनेस?
नहीं सर, कुछ नहीं है।
कौन हो तुम?
साहब मैं यहाँ काम करता हूँ।
सुबह सुबह शराब पी क्या है?
नहीं साहब, दीदी ने कल रात को मुझे कुछ पैसे दिए थे मिठाई लाने के लिए, मैंने मिठाई लिया और बचे हुए पैसे से मैंने थोड़ी सी पी ली, सड़क पे ही लुढ़क गया मैं।
सब पता चल जाएगा तू कहाँ था और क्या कर रहा था। अच्छा मोबाइल निकाल।
मोबाइल मेरे पास नहीं है।
घर की चाबी है?
हाँ।
दरवाजा खोल। जितना सीधा दिखता इतना है नहीं, नजर रखना इसमें।
सब।
पता करो घर के अंदर कोई फोर्स एंट्री के निशान है कि नहीं।
नहीं सर, मैंने चेक कर लिया है घर को अच्छी तरीके से, यहाँ कोई फोर्स एंट्री नहीं है। ये जो बैक डोर है ये बाहर से भी चेक कर लिया, वहां से भी लॉक्ड है, और अभी चेक कर लिया यहाँ से भी लॉक्ड है। अब इस घर में आने का सिर्फ एक ही रास्ता है, वो है इस दरवाजे से। हम ये भी चेक कर चुके हैं। बैल्कनी पे जाने का सिर्फ एक ही रास्ता है जो अंदर से होकर जाता है, और बाहर से कोई भी ऐसा तरीका नहीं है जिससे हम बैल्कनी पे जा सकते हैं। सर ये देखिए, खाने में ब्लड स्टेन्स है, किसी ने ऐसे खाना खाया जैसे जानवर खाता है। सर मेरा पूरा अंदाजा है कि यहाँ पर स्ट्रगल हुआ है, विक्टिम और मर्डर के बीच में स्ट्रगल। सर ये देखिए, इसी स्ट्रगल की वजह से ये धक्का खा के गिरा है नीचे, और अगर ये इस डायरेक्शन में गिरा है तो कोई यहां से निकल के वहां गया, और अगर वहां गया है तो बाहर का दरवाजा तो बंद ही है, तो गया तो ऊपर ही गया होगा।
ए, सुनो, जब तुम मिठाई लेने गए थे, शोहिनी के बाबा घर के अंदर थे?
नहीं साहब, साहब रात को लेट आने वाले थे।
शोहिनी का कमरा कौन सा है?
साहब ऊपर।
ये हेडफोन ऑन है, इसका मतलब सोनी पे हादसे होने से पहले वो म्यूजिक सुन रही थी।
लेकिन सर मोबाइल फोन तो बंद है।
सर हो सकता है बैटरी खत्म होने की वजह से मोबाइल बंद हो गया हो।
मोबाइल अच्छी तरह से चेक करो। नीचे जो सोहिनी की बॉडी पड़ी हुई है वहां पर कोई ड्रैगिंग के निशान तो है नहीं। इसका मतलब उसे इसी बालकनी से नीचे फेंका गया था। बाप घर के अंदर, और घर के अंदर कोई फोर्स एंट्री का साइन है नहीं। इसका मतलब कातिल घर के अंदर ही मौजूद था। कातिल ने बाप को मारा और बेटी ने रिप्रिमांड किया। इसे कातिल ने बेटी को भी मारा और उसे यहां से, ये देख रहे हो, ब्लड स्टेन। हो सकता है उसने रेजिस्ट करने की कोशिश किया।
सब आप लोग मुझे मार क्यों रहे हैं? सब मैंने क्या किया साहब?
देख, तू भी अच्छी तरह से जानता कि मर्डर तूने किया। अब ये बता कि मर्डर क्यों किया, किसके कहने पे किया और मर्डर वेपन का?
सब मैंने किसी का मर्डर नहीं किया साहब।
तो मर्डर की वजह से मदद की तूने?
नहीं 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 सर।
खूनी को तूने अंदर आने दिया, उसने खून किया, खाना खाया, चला गया। जब तेरी दारू उतरी तब तू वापस आया।
यकीन मानिए सर, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ सर।
इसकी खातिरदारी करते रहो जब तक ये सच ना बोले।
Sir sir sir.
Sir আমার তো মনে হচ্ছে कमाल ही सस्पेक्ट, सारे सबूत उसके खिलाफ हैं।
आसपास के लोगों से कुछ पता चला?
जी सर, शोहिनी की माँ काफी साल पहले उसके फादर से अलग हो गई थी, दोनों में कोई रिश्ता भी नहीं था।
शौभिक के ऑफिस जाओ, पता करो उसके साथ किसी की दुश्मनी या किसी के साथ अनबन हुई है, और उसके बिजनेस के बारे में पता करो।
सर, शोहिनी के दोस्तों को बुलाया है।
Shohini सबसे ज्यादा वक्त जो है आप लोगों के साथ बिताती थी। कभी आप लोगों को कुछ ऐसा महसूस हुआ कि उसकी किसी के साथ दुश्मनी है या किसी ने उसे डराने धमकाने की कोशिश की?
नहीं सर।
इससे पहले शोहिनी के साथ कोई हादसा हुआ था?
हाँ सर, एक बार हुआ था। एक आदमी सोहिनी का दुपट्टा लेके भागा था।
हाँ सर, जैसे हम वहाँ पहुंचे वो भाग गए थे।
চেহারাটা মনে আছে?
नहीं सर, उसने गमछा बांध के रखा था।
बाइक का नंबर लिया था?
नहीं सर।
यह हादसा कब और कहाँ हुआ था?
परसों शाम को तीन साढ़े तीन बजे रविंद्र गार्डन के गेट के सामने हुआ था।
वहां जाकर पता करो, आसपास के लोगों से पूछताछ करो, अगर सी सी टी वी कैमरा है तो उसकी फुटेज निकलवाओ।
Right sir.
Shohini का कोई बॉयफ्रेंड है?
सर, शोहिनी और मैं एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे। दो साल से स्टेडी रिलेशनशिप में थे। मुझे तो अब भी विश्वास नहीं हो रहा कि शोहिनी इस दुनिया में नहीं है।
आखिरी बार कब मिले थे उससे?
कल शाम उसके प्ले के रिहर्सल्स के टाइम पे।
कभी उसके साथ कोई आर्ग्यूमेंट या कोई झगड़ा हुआ था?
नो सर, कभी नहीं, नेवर सर।
ठीक है, तुम जा सकते हो।
सर सर ये शोहिनी का मोबाइल हमने चेक किया, इसमें कुछ मिस्टीरियस चीज नहीं है sir, regular messages and chats है। लेकिन सर हादसे से पहले एक नंबर से इसको फ्रेंटिकली कॉल्स और मैसेजेस आते हैं, जैसे I want to reach you out, don't avoid me, call me back.
किसका नंबर?
सर इस लड़के का पूरा नाम है प्रतीश कौशिक।
उठा के लेके आओ।
सर। प्रतीश के डाकू
वो तो घर पर नहीं है।
कहाँ गया है?
कुछ बता के नहीं गया और उसका मोबाइल भी बंद आ रहा है।
लेकिन प्रतीश ने किया क्या है?
कब से घर नहीं आया वो?
कल रात से।
अगर प्रतीश घर लौटता है तो तुरंत हमें खबर कीजिए, और अगर आपने प्रतीश को छिपाने में मदद की तो आप पे भी कानूनी कार्रवाई हो सकती है।
शोहिनी, तुम्हें एज ए लाइफ पार्टनर कैसा लड़का पसंद है?
तुम मेरे बेस्ट फ्रेंड हो, तुम बताओ मुझे कैसा लड़का पसंद होगा?
वो तुम्हारा अच्छा दोस्त होना चाहिए, नाइस ह्यूमन बीइंग होना चाहिए, कल्चर्ड, एजुकेटेड, अच्छे फैमिली से हो, तुम्हें खुश रखे, हंसाए।
Exactly exactly.
अब ये बताओ, इन सब क्राइटेरियाज में तुम्हें कौन फिट बैठता हुआ दिख रहा है?
बता दो।
हाँ
वो देखो।
हाय।
हाय।
पापा
ठीक तो है? बाबा उठिए, बाबा, बाबा उठिए। आप ठीक तो है ना बाबा?
हाँ बेटा।
बाबा आप कब तक इस बैसाखी के सहारे चलेंगे? कभी भी फिसल जाती है। आप आप प्रोस्थेटिक लेग लगवाइए ना, नकली पैर।
अरे बेटा, हमारे पास इतने पैसे कहाँ हैं?
आपको पता है बाबा आज क्या है?
क्या है?
Valentine's Day. Happy Valentine's Day बाबा।
अरे पगली, अपने बाबा को भी कोई वैलेंटाइन डे बोलता है?
क्यों नहीं, एक बेटी के लिए उसका पहला प्यार अपना बाबा ही होता है।
अरे मेरा बच्चा, देख मेरे कपड़े तो गंदे थे, साथ में तेरे कपड़े भी गंदे हो गए। चलो चलते हैं।
सर पोस्टमार्टम रिपोर्ट से ये पता लगा है कि बालकनी से गिरने से पहले शोनी के सर पर पीछे से किसी ने वार किया है और जिस तरह का घाव है उसको देख के ये पता चलता है कि जिसने भी इस पर हमला किया है उसकी हाइट कोई साढ़े पाँच फीट के आसपास होगी।
सर तो सांघातिक ब्यापार।
रेपिस्ट के सीमेन से मर्डर तक पहुंचा जा सकता है
ना सर, संभव नहीं है।
क्या? नहीं
सर उसने कॉन्डोम का इस्तेमाल किया था तो हमें सीमेंट के ट्रेसेस मिले ही नहीं और हमें फिंगरप्रिंट्स भी नहीं मिले क्योंकि उसने ग्लव्स का इस्तेमाल किया था।
कुछ तो क्लू मिला।
हाँ सर मिला है, लेकिन बहुत हेयर लाइन है। सर I think ये जो रेपिस्ट है ये नेक्रोफिलिक है। लड़की का खून बहता रहा लेकिन उसके बाद भी उसने रेप करना रोका नहीं। सर ऐसे लोग बहुत गुस्सैल होते हैं, इनको कोई फर्क नहीं पड़ता कि लड़की जिंदा है या मर गई है।
बाबा की मौत कैसे हुई?
सर बाबा का मर्डर भी इसी नुकीले हथियार से गले पे वार करके हुआ है। खून ज्यादा निकलने की वजह से इनकी मौत हुई और उनकी बेटी की भी इसी वजह से मौत हुई है।
नौकीली चीज मतलब किसी चाकू या छुरी से?
नहीं सर, ये घाव चाकू और छुरी का नहीं है, ये नुकीले हथियार कुछ और ही है।
दोनों की मौत की टाइमिंग?
मेरे अनुभव के आधार पर पहले बेटी की मौत हुई है और उसके एक घंटे के बाद बाप की मौत हुई और मेरे ख्याल से दोनों के मौत में तकरीबन एक घंटे का फर्क है।
आसपास के शहरों और गांवों से पता करो कि इस किस्म की वारदात पहले भी कभी कोई हुई है कि नहीं हुई है, और अगर हुई है तो क्रिमिनल्स की डिटेल्स निकलवाओ। I think we need to revisit the crime scene.
Excuse me sir. Hello, ठीक है सर, कल रात बालीगंज के पास एक कार ने किसी को उड़ा दिया।
ठीक है, तुम सबूत इकट्ठा करो और चार्जशीट फाइल करो। चलो।
सर।
घर के अंदर कोई फोर्स्ड एंट्री के निशान तो है नहीं, तो या तो कातिल चाबी से दरवाजा खोल के अंदर आया होगा या फिर घर वाले उससे परिचित थे और उसे अंदर आने दिया, तो इस तरह से कातिल अंदर दाखिल।
सर देखा जाए तो दोनों ही सिचुएशन में कमल हो सकता है।
कमल तो मिठाई लेने गया था। हो सकता है जब वो मिठाई लेकर वापस आया तो उसने चाबी से दरवाजा खोला या फिर उसने बेल बजाई हो और शोहिनी ने दरवाजा खोला।
सर एक तीसरा ऑप्शन भी है, क्या पता ये दरवाजा पहले से खुला हो।
दरवाजा खोला। लेकिन एक बात हम भूल रहे हैं, उस दिन जब हम घर पर आए थे तो सोहिनी के कमरे में लाइट्स और फैंस दोनों ऑन। इसका मतलब जब कातिल घर के अंदर दाखिल हुआ, शोहिनी अपने कमरे में थी,
सर पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के हिसाब से भी पहले शोनी का मर्डर हुआ। हो सकता है जब शोनी का मर्डर हुआ तो उसके पिता वहां थे ही नहीं, और यह भी हो सकता है कि शोनी पे पहला हमला उसके कमरे में ही हुआ और उसके बाद वो बैल्कनी की तरफ भाग गई होगी।
या फिर शोहिनी अपनी जान बचाकर यहां दरवाजे की तरफ भागी होगी। कातिल ने उसे रोकने की कोशिश की, हाथ पकड़ के या दरवाजे के बीच में आकर। शोहिनी अपनी जान बचाकर इस तरफ भागी, बालकनी की तरफ, क्योंकि टेरेस में जाने का और कोई रास्ता तो है नहीं। शोहिनी यहां से तेज भागी और कातिल उसके पीछे भागा। शोहिनी भागकर यहां बालकनी में आई होगी, जोर जोर से चीखी होगी, चिल्लाई होगी, पड़ोसियों से हेल्प मांगी होगी।
और सर बेहोश शोनी के साथ मर्डर ने यहीं पे रेप किया होगा।
फिर रेप करने के बाद शोहिनी की बॉडी को ड्रैग किया होगा
सर सर ये ब्लड स्टेन निशान देखिए, ये निशान ये बता रहे हैं कि कातिल कत्ल करने के बाद नीचे की तरफ गया था वो।
और फिर शोहिनी को मारने के बाद वो यहां नीचे आया होगा। यहां टेबल पे बैठ के उसने खाना खाया, प्लेट में नहीं, बाउल में।
किसी जानवर की तरह खून भरे हाथों से।
और इस ब्लड सैंपल को जब हमने चेक किया तो ये सोनी के ब्लड सैंपल से मैच कर गया।
फिर उसके बाद शायद शोहिनी के बाबा की एंट्री हुई, कातिल उन पर झपटा, यहां पर उन लोगों का स्ट्रगल हुआ होगा और फिर उसी तेजधार हथियार से शोहिनी के बाबा पे बार बार वार किए होंगे उसने, और शोहिनी के बाबा यहीं पर ढेर हो गए।
सर हो ना हो ये घर का आदमी है कोई, या कोई परिचित, या कोई ऐसा आदमी जिसके लिए दरवाजा खुला छोड़ा गया हो।
अब सबसे बड़ा सवाल, कातिल है कौन?
Police ने डबल मर्डर का मोडस ऑपरेंडी तो आइडेंटिफाई कर लिया था, लेकिन शोहिनी और उसके पिता के कत्ल का मोटिव समझ नहीं आ रहा था और ना ही कातिल आइडेंटिफाई हो पा रहा था। यहां तक कि मौका वारदात पे जो सबूत मिले थे वो भी नाकाफी साबित हो रहे थे। क्या शोहिनी और उसके पिता के जिंदगी में ऐसे कोई राज थे जिनकी वजह से उनकी इतनी बर्बरता से हत्या हुई? ऐसे बहुत सवाल थे, Police को जवाब ही नहीं मिल रहे थे।
जी,
I am Sandhya, Shobhit Chatterjee की वाइफ और शोहिनी की माँ।
लेकिन आप दोनों तो।
जी, मैं अलग रहती थी, लेकिन लीगली अब भी मैं उनकी वाइफ हूँ और शोभित के मौत के बाद इस प्रॉपर्टी के वारिस भी हूँ। I can understand sir कि आपके दिमाग में क्या चल रहा है, लेकिन हमारा सेपरेशन म्यूचुअल था सर। भले ही मैं अपने पति के साथ अलग रहती थी, लेकिन हमारा तो डिवोर्स हो ही नहीं। ये मैंने कोर्ट पे भेजा है।
इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, घर आप ही का है, it's all yours. और जहां तक क्राइम सीन की बात है, हमारी इन्वेस्टिगेशन हो चुकी,
और एक बात सर, वकील साहब, ये कमल के बेल पेपर्स,
लेकिन वो तो मर्डर सस्पेक्ट है आपके पति और आपकी बेटी का।
वो मेरे पति के रिलेटिव है सर। उनके मरने के बाद जो उन पर आश्रित है, मैं उनको कैसे छोड़ सकती हूँ सर? अगर वो गुनहगार साबित हुआ सर, तो आप प्लीज़ उसे फांसी पर चलाइए। I don't have any problem, but एक गरीब को आप इस तरीके से लॉकअप में कैसे रख सकते हो सर?
ये लो, फॉर्मेलिटीज पूरी करो और कमल को छोड़ दो।
सर
thank you, नमस्कार।
सर मैं अपने घर जा रहा था, तभी मेरा कार से एक्सीडेंट हो गया।
गाड़ी का नंबर देखा था?
नंबर की जगह हिंदी में राज लिखा था।
ये राज नहीं है, गाड़ी का नंबर ही है टू वन फाइव वन। आपके वहाँ to one five one number की जितनी भी कार रजिस्टर्ड है उन सबकी डिटेल्स यही है। एक्सीडेंट करके सर भाग जाने वाली कार का पता चल गया। उसके मालिक से बातचीत की तो पता चला कि एक्सीडेंट के टाइम वो कार अपने फ्रेंड को देकर के दिल्ली चला गया था।
कौन फ्रेंड?
अभिनव।
उसका बॉयफ्रेंड?
यस सर, ये रही उसके मोबाइल की डिटेल रिपोर्ट।
देखिए, इलाज तो हो जाएगा, पर नकली टांग बनवाने में लगभग चालीस से पैंतालीस हजार खर्चा आएगा।
बेटी, इतने पैसे इतने पैसे हम कहाँ से लाएंगे? डॉक्टर साहब माफ कीजिए, हम बाद में आएंगे। चल बेटी।
देख, सीधा मुद्दे पे आता हूं। तेरह तारीख की रात को शोहिनी के घर के पास क्या कर रहा था?
कुछ नहीं सर, कुछ नहीं कर रहा था, कुछ नहीं।
तेरा मोबाइल लोकेशन तो बता रहा तू शोहिनी के घर के पास था, हाँ? और जब एक्सीडेंट हुआ था उनका घर दो लेन आगे ही। देख, तेरे खिलाफ हमारे पास सबूत भी है और गवाह भी, इसलिए सच सच बता।
मैंने रात को शोहिनी को कॉल किया था, उसने बताया कि उसके बाबा कहीं बाहर गए हुए थे और कमल मिठाई लेने गया। सर, इसलिए मैं वैलेंटाइन गिफ्ट लेके उसके पास पहुंच गया।
कोई भी बॉयफ्रेंड अपनी गर्लफ्रेंड की डेड बॉडी देख के ऐसे भागता नहीं है, वही भागता है जिसने मर्डर किया है, है ना?
नहीं नहीं नहीं, नहीं सर।
लेके जाओ उसे और अच्छी तरह से खातिरदारी करो जब तक ये सच ना बोले।
Sir sir sir.
Hello, हाँ thank you sir. Shohini के बारे में एक नई इन्फॉर्मेशन मिली है। स्कूल सीट थाने के सब inspector ने फ़ोन किया था, तो उन्होंने बताया कि आज से सात आठ महीने पहले एक मोलेस्टेशन के मामला दर्ज हुआ था, जिसपे शोहिनी ने एज आई विटनेस सिग्नेचर किया था।
केस क्या था?
सर, शोहिनी ने पीयू को स्कूल टीचर अरुण के हाथ से बचाया था, लेकिन अगले ही दिन ये मामला वापस ले लिया गया था।
क्यों?
सर, अभी तक उसके बारे में कुछ पता नहीं चला।
शोहिनी और उसके बाबा का मर्डर केस इस केस से कनेक्टेड तो नहीं?
सर एक्चुअली पीहू का मोलेस्टेशन हुआ ही नहीं था। पीहू और सोहनी को मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई थी और जब आमने सामने बात हो गई तो सब क्लियर हो गया और अब पीहू ने केस वापस ले लिया।
सर, अरुण हमारे स्कूल की शान है। इनफैक्ट इसे बेस्ट टीचर का अवार्ड भी मिल चुका है।
आप पीहू को बुलाइए।
एक्चुअली सर, हमारा स्कूल एट स्टैंडर्ड तक है। अब नाइन्थ से दूसरे बच्चों की तरह उसने कहीं और एडमिशन लिया है। एडमिशन कहाँ लिया है इसकी जानकारी हमारे पास नहीं।
राजीव, रिकॉर्ड्स चेक करो, पीहू का पूरा एड्रेस होगा, उसे चेक करो और उसे कांटेक्ट करो।
राइट।
ये दीदी कोई मस्त आया क्या आज?
मस्त पाने के लिए ना पैसा भी देना पड़ता है।
फिकर नॉट, आज अपने पास बहुत सारा टका है, ये लो।
পেয়ে যাবি, যা পাঁচ নম্বর রুমে চলে যা।
नमस्कार सर।
हाँ
सर मैंने आपको फ़ोन किया था।
बोलो,
सर मैंने सुना है कि आप स्कूल गए थे पूछताछ करने के लिए। उसी स्कूल का बस ड्राइवर था मैं। सर वो लोग फिर से पाप को छिपा लेंगे, आगे कार्रवाई नहीं होगी, इसलिए मैंने आपको फ़ोन किया।
तुम कहना क्या चाहते?
साहब मैंने सब देखा है। उस दिन मैंने सब बच्चों को रिक्शा में छोड़ा था सर घर तक, लेकिन कुछ बच्चे सोहिनी के साथ नाटक सीखने लगे। मैं वही इंतज़ार करता रहा। पीहू को ढूंढने वो सोहिनी निकली।
बचाओ, बचाओ, मैं कोई है यहाँ पे? सर जाने दीजिए, आप क्या कर रहे हैं?
शर्म नहीं आती आपको बच्चों के साथ ऐसी गंदी हरकत करते हुए? मैं आपकी कंप्लेंट करूंगी और सिर्फ एडमिनिस्ट्रेशन को नहीं, Police को भी करूंगी।
तो फिर पीहू ने कंप्लेंट वापस क्यों ली?
पता नहीं सर।
Thank you, बहुत वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन दी है तुमने। Thank you.
Sir मैं बहुत गरीब आदमी हूँ, हमारा नाम जानो ना आसे सर।
फिक्र मत करो, कुछ नहीं होगा।
नमस्कार सर।
नमस्कार। हाँ राजीव, अरुण और पीहू को लेके आना।
सुनिए, ये जेपी हाई स्कूल के टीचर अरुण यहीं रहते हैं ना?
हाँ साहब, इधर ही रहते हैं और कुछ देर पहले आए थे घर और बहुत डरे हुए लग रहे थे और जल्दी जल्दी में बैग लेकर चले गए। मैंने पूछा भी क्या हुआ, पर कुछ बताया ही नहीं उन्होंने।
Thank you.
तुम शोहिनी दीदी को जानती थी ना? तुम्हें पता है कि शोहिनी दीदी और उनके बाबा का मर्डर हो गया। अगर तुम चाहती हो कि शोहिनी दीदी को जस्टिस मिले और तुम्हारे साथ जो हुआ है वो और किसी के साथ ना, तो खुल के बताओ। अरुण सर ने तुम्हारे साथ कुछ गलत करने की कोशिश की थी?
जी सर।
तो तुमने केस वापस क्यों ले लिया?
प्रिंसिपल सर और अरुण सर ने कहा कि अगर मैं Police कंप्लेंट वापस नहीं लूँ तो वो मेरी स्कॉलरशिप बैन करवा देंगे।
Don't worry बेटा, हम शोहिनी दीदी को जस्टिस दिलवा के रहेंगे।
सर खबरों से इंफॉर्मेशन मिली है कि कमल के पास अचानक बहुत सारा पैसा आ गया। बहुत ऐश कर रहा है इन दिनों। कल रात को घर वापस नहीं लौटा।
उसकी फोटो हर जगह सर्कुलेट करो। I want this man at any cost.
Sir.
Kamal कहाँ है?
मुझे नहीं पता सर।
आपने उसकी बेल कराई, जिम्मेदारी आपकी बनती।
मैं चौबीसों घंटे उसको अपनी नजर के सामने नहीं रख सकती हूँ ना सर।
उसका कमरा कहाँ है?
वाह सर।
सर हाँ, ये मोबाइल मिला है।
लेकिन उसने तो कहा था कि उसके पास मोबाइल फोन नहीं है। अच्छा, मोबाइल निकाल।
मोबाइल मेरे पास नहीं है।
ये वो रिश्तेदार जिसकी पैरवी कर रही थी आप।
I am sorry sir. हाँ संजय बोलो। क्या बोलছো তুমি? सर मैंने कमल को पैसे और गहने दिए थे बैंक में रखने के लिए, पर वो वहाँ गया ही नहीं है सर। कहीं वो पैसे लेके भाग तो नहीं गया है सर?
कितने पैसे दिए थे?
दो lakh sir.
Hello, okay sir, Arun teacher को ट्रेस कर लिया है।
शोहिनी की वजह से पीयू तेरे हाथ से निकल गई। पीयू को डरा धमका के केस तो वापस करवा लिया तूने, लेकिन शोहिनी से बदला लेने के लिए उसका मर्डर कर दिया।
नहीं सर, मैंने शोहिनी का मर्डर नहीं किया है।
तूने खुद नहीं किया तो किसी और से करवाया होगा।
मैं मानता हूँ लड़कियों के मामले में थोड़ी कमजोर नीयत का हूँ, लेकिन मैं खूनी नहीं हूँ सर।
कमल,
तेरा मोबाइल मिला है हमें, उसके अंदर शोहिनी के नहाने वाले वीडियोस और कपड़े बदलने वाले वीडियोस हैं। और मर्डर की रात को तू ही अंदर जा सकता था घर के, क्योंकि चाबी तेरे पास ही थी। बोल, किसके कहने पे किया और मर्डर वेपन कहाँ है?
किसी का मर्डर नहीं किया साहब। आप आप संध्या जी से पूछ लो, वो भी यही बताएंगे कि मैं बेकसूर हूँ साहब।
संध्या जी ने तेरे खिलाफ जो है रिपोर्ट लिखवाई है, उन्हें भी यही लगता है कि तूने मर्डर किया।
क्या? लेकिन संध्या जी ने तो मुझे खुद पैसे दिए और गहने दिया, मतलब अपनी इज्जत बचाने के चक्कर में वो मुझे बचा रही। सब वो एक नंबर की मतलबी और लालची औरत है साहब। जब वो मामा जी को छोड़ के गई ना तो वो उस कमीने संजय के साथ भाग गई थी, लेकिन वो औरत चुप चुप के किसी न किसी बहाने ना उनसे पैसे ऐंठती रही साहब, और मैं ही उनको खबर देता था साहब।
ये कमल तुम्हारे पति के घर में खबरी का काम करता था तुम्हारे लिए। तुम्हारा यही प्लान था ना, तुम्हारे पति की प्रॉपर्टी लेना और अपने बॉयफ्रेंड के साथ भाग जाना। जब ये प्लान तुम्हारा फेल हो गया तो अपनी बेटी और अपने पति दोनों को मरवा दिया तुमने।
मैं मानती हूँ कि मैं अपने पति की प्रॉपर्टी हासिल करना चाहती थी, लेकिन सर मैंने अपने पति का और बेटी का खून नहीं किया सर।
हेलो प्रीतिश, कैसा है बेटा?
माँ मेरा और जीने का कोई इरादा नहीं है माँ। मैं Police से तो भाग सकता हूँ, लेकिन शोहिनी की यादें मेरा पीछा नहीं छोड़ रही।
सब ठीक हो जाएगा।
मैं शोहिनी के बगैर जिंदा नहीं रह सकता माँ।
प्रीतिश,
Hello, police station.
Shohini, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। मैं काफी समय से तुम्हें पसंद करता था, लेकिन कभी भी तुम्हें अपने दिल का हाल नहीं बता पाया। और तुम भी उसके पास जा रही हो जिसने तुम्हारे बाबा का खून किया। भगवान उसे जरूर सजा देगा। मैं तुम्हारे बिना जी नहीं पाऊंगा, इसलिए मैं इस दुनिया से जा रहा हूं। समझ में नहीं आ रहा इस केस में चल क्या रहा है। इतना कॉम्प्लिकेटेड केस आज तक मेरे करियर में नहीं है।
मामला बहुत पेचीदा होता जा रहा था। Police के सामने संदिग्धों की फहरिस्त बढ़ती जा रही थी। उनमें से कुछ अपराधी भी थे और सबके पास स्ट्रॉन्ग मोटिव था। कोई पुख्ता सबूत ना होने के कारण Police शोहिनी और उसके पिता के कातिल तक नहीं पहुंच पा रही थी। वो जैसे कि एक डेड एंड पे पहुंच गए थे और इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ा पाना मुश्किल हो गया था।
पंचनामा करके बॉडी का पोस्टमार्टम करवा दो और ये पूरा एरिया अच्छे से चेक करो, शायद क्रिमिनल के कोई ट्रेसेस या फिर सबूत मिले। और इस रोड पर जितने भी सी सी टी वी कैमराज हैं मुझे सबके फुटेज चाहिए। किडनैपिंग की जगह का सी सी टी वी फुटेज मिला?
जी।
लगाओ, रोक, जूम इन करो। Got it. ये कार जिसके नाम पर भी रजिस्टर्ड है उस आदमी को लेके आओ। तो आप है उस कार के मालिक?
जी सर।
तेरह तारीख को आपकी कार कहाँ थी?
लेकिन सर ये कार एक हफ्ते पहले चोरी हो गई थी, जिसकी मैंने रिपोर्ट भी लिखवाई थी। आप चाहें तो रिपोर्ट देख सकते।
ये जो आदमी तुम्हारी कार चला रहा है, पहचानते हो उसे?
जी नहीं सर, मैंने इसे नहीं पहचानता।
हेलो जैन
जैन सर। सर, मैं हुगली थाने से विनोद सेन बात कर रहा हूँ। सर एक्चुअली हमारे पास एक कार थेफ्ट का केस आया है। फिर उसी कार का इस्तेमाल एक लड़की को अगवा करने के लिए किया गया था और फिर उस लड़की को एक सुनसान जगह पर ले जाकर एक बहुत ही अजीब और नुकीले हथियार से बुरी तरीके से जख्मी किया गया सर, और उसके बाद उसका रेप किया गया। सर एक साल पहले जब मैं हावड़ा में पोस्टेड था तो वहाँ पे भी एक सिमिलर केस आया था, लेकिन सर उस केस में वो लड़की बच गई थी। वैसे सर हमने सी सी टी वी फुटेज से उस दरिंदे की फोटोज निकाली है, आप देखिए शायद कोई लीड मिल जाए।
एक काम करो सर, अपने विक्टिम को इसकी फोटोज दिखाओ, हो सकता है उसे पहचान जाइए।
बेटे से पहचानते हो?
हाँ सर, यही है वो।
आपका सजेशन काम आया सर, Mauli ने मोलेस्टर को पहचान लिया, ये वही आदमी है सर।
मैं बहुत गरीब आदमी हूँ, हमारा नाम जानो ना आसे सर।
अब तक तो तू समझ चुका होगा, तेरे साथ कोई हमदर्दी नहीं दिखाने वाले हम लोग, इसलिए सीधा सीधा सच बता, वरना इतना मारेंगे कि मर जाएगा तू। बोल।
सब बताता हूँ। मैं हावड़ा में रिक्शा चलाता था। Mauli मेरी रिक्शा में आती जाती थी, मुझे अच्छी लगी। उसके बाद मैं कोलकाता चला गया। वहाँ मुझे सोहिनी मिली। मैं उसके घर के आसपास मंडराता रहा। उस रात पता नहीं उसने क्यों अपना दरवाज़ा खुला रखा था, तो मैं उसके घर के अंदर गया, उस पर हमला किया, वो टेरेस पे भाग गए। तारपर আমি हुगली चले जाई। वहाँ मीता मुझे अच्छी लगी। मैंने कार चुरा के।
आखिरकार वो वहशी दरिंदा पकड़ा गया। गुनाह होने के बाद गुनहगार को पकड़ने से अच्छा है गुनाह को पहले ही रोक दिया जाए। अंग्रेजी में कहावत है, prevention is better than cure, और ये तभी संभव है अगर आप क्राइम को अनरजिस्टर्ड न जाने दें। तो इसमें आप क्या कर सकते हैं? आप ये कर सकते हैं कि किसी की नज़र में, हरकतों में जरा सी क्राइम की झलक भी दिख जाए तो तुरंत सतर्क हो जाइए, आसपास की Police को इन्फॉर्म कीजिए। ये याद रखिए कि समाज तभी सुरक्षित होगा जब आप जुर्म को जड़ से उखाड़ देंगे, जब आप अपनी महिलाओं को सुरक्षित रखेंगे। आज के एपिसोड में हमने क्या सीखा? ये कि अगर Mauli के माता पिता ने तत्परता से Police को इन्फॉर्म किया होता ना, तो आज मीता, शोहिनी और उसके पिता की जान शायद बच सकती थी। तो एक क्राइम फ्री समाज की आशा के साथ मैं दिव्यांका त्रिपाठी दहिया अब लेती हूँ आपसे विदा। फिर मिलूंगी अगले केस के साथ। तब तक देखते रहिए crime patrol satark, women against crime. एक औरत पर वार, अब हर औरत का भार। जय हिंद।
ए आप चड्डी इकडे रे इकडे। सुना है तू हलवाई की दुकान पे काम करता है, कितना मिलता है तुझे?
वो ज्यादा नहीं मिलता और मैं वहाँ पे कभी कभी जाता हूँ, ते अभ्यास करायचा असतो ना।
आओ।
आया बड़ा पढ़ाई करने वाला, अबे बड़ा होकर तू हलवाई बनेगा रे।
आए हलवाई
हलवाई हलवाई ए हलवाई,
ए जेब में देखो, जेब में कुछ है, देखो इसकी चड्डी, चड्डी में कुछ है।
किधर है?
नहीं नहीं,
निकाल
निकाल निकाल निकाल निकाल।
पेड़ा निकाल निकाल।
मेरे बहन को देने का है, ये मत लो ना।
तू और ले लेना, वैसे भी तू हलवाई है।
घर पे जाके बना लेना। बाबाची टी शर्ट घालून आलाय काय?
साले की टी शर्ट निकालो, निकाल निकाल निकाल।
निकाल निकाल।
नमस्कार, मैं दिव्यांका त्रिपाठी दहिया crime patrol satark women against crime की श्रृंखला में आपका स्वागत करती हूँ। हमें बचपन से सिखाया जाता है कि अच्छे इंसान बनो, बुरा मत देखो, बुरा मत सुनो, बुरा मत कहो। लेकिन आज का जमाना अलग है। बुरा मत करो, लेकिन अगर बुरा होते हुए देखो तो उसके बारे में बोलो। आपने कभी गौर किया है, हमारे समाज में मासूम इंसान होना अच्छी बात कहलाई जाती है, लेकिन आमतौर पे यही मासूम लोग शातिर और जालसाज लोगों का आसान शिकार बनते हैं। आज का केस एक ऐसी मासूम जिंदगी का है जिसके साथ अनजाने में बहुत बड़ा विश्वासघात हुआ।
हे बघ ना, किती गोड बाळ आहे, किती सुंदर है।
नाही ग, उसकी आंखें देख, बिल्कुल अपने आई जैसी है।
ए, मला दे मला दे। अरे मैं दादी हूँ, दादी।
आई ओ जी,
ये क्या कर रही है तू? काकी, मैंने आपसे कहा था ना कि आप अकेली है, अब इसे क्यों लेके चली आ गई? आपको पता है ना आपकी बहू बांझ है, इसका साया भी मेरे बच्चे पे नहीं पड़ना चाहिए।
कुसुम, तुम अभी भी इन अंधविश्वासी बातों पे भरोसा करती हो?
कुसुम, तू ऐसा पाहुण्यांचा अपमान नहीं करायचा। बच्चा होना या ना होना किसी के अपमान सम्मान की वजह नहीं हो सकती। ये सारी बातें बेकार हैं।
बेकार की बातें वो नहीं, ये कर रही। न जाने कौन सी मनहूस घड़ी थी जो मैंने अपने बेटे की शादी इसके साथ करवाई।
आई, चलो चलो,
हाँ हाँ चलो चलो सब चलो चलो।
कुसुम,
लोगों की बातों को दिल से नहीं लगाते। मियाँ है ना? हम्म?
देख, तेरी बीवी की वजह से सबके मुझे ताने सुनने पड़े। छोड़ दे उसे और दूसरे लड़की के साथ शादी कर जी आपल्या घराण्याला वारस देईल।
आई, मी असं काही करणार नाही। हाँ, और जानवी की ट्रीटमेंट चल रही है, थोड़ा समय लगेगा, सब ठीक हो जाएगा। और नहीं भी ठीक हुआ ना तो हम बच्चा अडॉप्ट कर लेंगे।
ए, तेरे मॉडर्न विचार तेरे पास रख, तीच कान भरते ना तुझे। मुझे इस खानदान का खून चाहिए, अपना खून चाहिए। इसके लिए मैं कुछ भी कर सकती हूँ।
अगर मैं मां नहीं बन पाई तो क्या आप मुझे छोड़ दोगे?
तू आईच्या बोलण्याकडे लक्ष नको देऊस, थोड़ी पुराने ख्यालात की है।
लेकिन क्या आपका मन नहीं करता कि हमारे भी बच्चे हो?
अरे भाभी हम उठा देते हैं ना। अरे गिर गया था, सॉरी। अरे भाभी जी ये छूट गया।
क्या हुआ?
अनुराधा जी, आपकी बहू की कुंडली में संतान सुख नहीं है, पर हाँ, अगर आप पूजा पाठ करवाएंगी, हवन करवाएंगी तो स्थिति बदल सकती है।
आप गारंटी देते हो पूजा करने के बाद मैं दादी बनूंगी?
अनुराधा जी, मैं कोई पंखा बेच रहा हूं जिसकी आपको गारंटी दूं? अरे ये तो सब भगवान जी के हाथों में है, उनकी कृपा होगी, उनकी मर्जी होगी तो सब कुछ कुशल मंगल होगा।
अब भगवान नहीं, मुझे ही कुछ करना पड़ेगा। हे बघ, हे बघ, ह्याच्यातली एक मुलगी पसंत कर, किती मस्त मस्त आहेत बघ बघ। अरे इनके नसीब में संतान सुख है।
आई, तू का उगाच हे सगळं बोलत असतेस? ये हम पति पत्नी के आपस का मामला है, हम सुलझा लेंगे।
मेरे बेटे को छोड़ने के लिए क्या लेगी तू?
आई,
चुप बैठ। पैसा, ये बंगला तेरे नाम कर दूं, सब कुछ ले ले, लेकिन मेरे बेटे के जिंदगी से दूर निकल जा, चली जा।
मेरी कोई अपनी औलाद नहीं है, इसका मुझे कितना दुख है शायद आपको नहीं पता, पर आपको मेरा दुख नहीं दिखता। आया मुझे सिर्फ ताने देती रहती है। किसी दिन तो मैं आपके ताने सुन सुन के मर जाऊंगी, शायद तभी मैं इनसे अलग हो पाऊंगी।
आई कशाला वाद घालतेस तिच्याबरोबर सारखा?
कैसे देगा मैं?
कैसे हो सकता है?
ए, किधर भाग रहा है?
ए, ए झिंगूर इधर इधर इधर, आज तो भाग गया, कल क्या करेगा? चलना भाई, बना बड़ा चलना।
हे घे तुझी फेवरेट मिठाई।
मिठाई
कुठून आणलीस? वो पिछले हफ्ते मैं मिठाई के दुकान पर काम कर रहा था ना, उसी पैसों से लाई है।
अरे ऐसा मत कर, तेरी स्कूल के पढ़ाई पे ध्यान दे, पैसे कमाने के लिए मैं हूं ना।
आजी तू कितना काम करेगी, और तू जो काम करती है उससे जो पैसे आते हैं वो सारे पैसे तो बाबा छीन लेते हैं ना। आजी एक काम करते आपण ना इथून कुठेतरी लांब जाऊया, वहां ना बाबा होंगे ना वो गली के लड़के लोग।
तिथे आपल्याला कोणीच सतवणार नाही।
मिठाई मतलब पैसा आ गया है। आई पैसे दे, पैसे दे। देख आई, तू बोली थी ना पैसा देगी, पैसा दे। मेरे को बार बार मांगना अच्छा नहीं लगता है। पैसा दे देंगे नहीं कहते, मिठाई खाते पोती को लेके जाके बेच दूं किधर?
बेच डाल। अगर इससे ना तेरे पैसे की भूख शांत होती है ना तो हम सबको बेच डाल। विकून टाक आम्हाला।
ए माता रे, चिल्ला मत।
बाबा आप यहाँ पे मत आया करो। आप
तू क्या बाप है क्या मेरा? फिर से जबान खोली ना तो टांग तोड़ दूंगा तेरी। दे मिठाई दे।
चल चल पटकन खा।
शुभांगी, मी काय करू मला काही समजतच नाही। मेरे सारे रिपोर्ट्स भी नॉर्मल है। अब मैं प्रेग्नेंट नहीं होती तो इसमें मेरी क्या गलती है?
ये ऋषभ, स्वतःच्या हाताने खा। देख, मेरी बात का बुरा मत मानना, पर हो सकता है मोहित में भी कुछ कमी हो।
नहीं, ऐसा नहीं है शुभांगी, उनके भी सारे रिपोर्ट्स नॉर्मल है। मैं मेरी सास के तानों से भी परेशान हो चुकी हूँ, दम घुटता है मेरा।
सगळा ठीक होईल, पर अपनी सास से बच के रहना। मुझे उनके इरादे ठीक नहीं लगते। बहुत तेज औरत है वो।
हेलो, हाँ मैं निकल रही हूँ, बस पहुंच ही रही हूँ।
अरे कहाँ जा रही हो?
वो कुसुम के यहाँ पूजा है, तिथे जाते, जल्दी आ जाऊंगी।
तुमने बताया नहीं?
मैं भूल गई थी, अब आती हूँ। हाँ भैया गेट खोल दो।
मैडम ड्यूटी खत्म हो गई हमारी, बाहर निकलिए, खुद खोल लीजिए।
अरे गेट तो खोल दो ना सिर्फ।
बात समझ में नहीं आ रही आपको? बोले ना आपको ड्यूटी खत्म हो गई हमारी, कपड़ा बदलना जा रहे हैं हम।
अरे ये क्या बदतमीजी है और ये क्या तरीका है आपका बात करने का?
अरे बदतमीजी किए कहाँ है मैडम, जो बात है साफ है, और तरीका क्या सिखा रही है हमको? ड्यूटी
गेट खोलने में
अबे चौबे, तू गधा है क्या?
समझाओ इनको जरा।
अरे भाई ऐसे बात करेगा, मालिक है वो। अरे भाई गेट खोल देना, क्या हो जाएगा?
खुद ही खोल ले जाके।
सॉरी मैडम, हम खोल देते हैं वो।
ए, रुक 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 रुक।
मैं करती हूँ।
क्या मैडम आपको मालूम नहीं है गाड़ी में ड्राइव करते वक्त बात करना गुनाह है? आओ बाहर आओ, बाहर आइए, बाहर आइए।
मैडम सॉरी,
आइए आइए बाहर आइए।
थोड़ी जल्दी में थी मैडम, सॉरी।
सर
हाँ
मैडम
बघा।
काय आलं?
चलो।
अब फिर से नहीं होगा, जल्दी में थी थोड़ा।
क्या मैडम, गाड़ी चलाते वक्त फोन पे बात करना कानूनी अपराध है, चलान कटेगा।
थोड़ी जल्दी में थी, फिर से नहीं होगा।
साइड में आ जाओ, आ जाओ। कुछ लेन देन की बात होगी ना तो छोड़ दो।
हाथ कैसे लगा?
अरे मैं, मैं, मैंने किधर हाथ लगा?
हाथ लगा तुमने?
अरे
मैं कंप्लेन कर दूंगी तुम्हारी।
ए एक काम कर, जाओ तो, और नेक्स्ट टाइम ना ड्राइव करते वक्त फोन पे बात नहीं करना, नहीं तो सीधा चालान काट दूंगी। जाओ।
सब तैयार है?
हाँ। काली साड़ी आणलीस? हो, वहाँ झाड़ियों में जाके पहन के आ। ठीक।
सर ये साड़ी और मोबाइल, इसके अलावा कुछ नहीं मिला।
ओपन करो।
सर स्विच ऑफ है।
इतने सुनसान जगह क्या करने आई थी? बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेज दो।
सर।
सर बाहर एक गाड़ी खड़ी है, वो चेक करूँ क्या?
हाँ मैं बगा ना। कातिल कार क्यों छोड़ के जाएगा? मुझे लगता है कार उस लेडी की है। करने के सापड़ लगा?
सर कार के अंदर कुछ भी नहीं मिला, ना इंश्योरेंस पेपर, आर सी बुक या पी you see, कुछ भी नहीं है।
हम्म, गाड़ी को फॉरेंसिक के लिए भेज दो और आसपास के सारे ज्वेलर्स को अलर्ट करो। हो सकता है चोरी वाली ज्वेलरी कोई बेचने की कोशिश करे। और ये मंगलवाड़ी एरिया में जितने भी हिस्ट्री शीटर है ना, सबको उठाओ, सब।
हैरत होती है ना ये जान के कि आज के जमाने में भी हमारे समाज में कुछ ऐसे लोग हैं जो एक औरत को औरत पूरी तरह से तब मानते हैं जब वो एक बच्चे को जन्म देती है, नहीं तो उसको अजीबोगरीब नाम देते हैं जैसे बांझ, बंजर। मैं कहती हूँ ये कैसी मानसिकता है जहां औरत को औरत होने की मान्यता सिर्फ तभी दी जाए जब वो बच्चे को जन्म देती है, वरना उसके वजूद की कोई अहमियत नहीं है क्या? उसका कोई सम्मान नहीं? प्लीज गौर कीजिए, ये सोच बहुत गलत है। तो जानवी की हत्या का इस बात से कोई ताल्लुक था या उसकी कत्ल की कोई और वजह थी?
सर, जंगल के बाहर जो कार खड़ी थी वो मोहित सावंत के नाम रजिस्टर्ड है।
हाँ।
और सर जो बॉडी मिली थी वो उसकी वाइफ जानवी सावंत की है। ये दोनों ही हिमछाया सोसाइटी में रहते हैं सर, माधव नगर में।
शिरके, माधव नगर से मंगलवाड़ी, मतलब जहां हमें लाश मिली, वहां तक का फासला बीस किलोमीटर का है। तो इतने दूर ये जानवी क्या करने गई थी? एक काम करो, उसके फैमिली वालों से और कॉलोनी में पूछताछ करो, किसी को तो कुछ पता होगा।
ठीक है sir.
Pundalik Nagar police station, head constable Vilas Rane बोलतोय।
सर, मेरी दुकान में एक औरत ने चोरी करने की कोशिश की है। जी।
ये मेरे बैग में गलती से गिर गया था, मैंने चोरी नहीं की है सर।
अभी Police आएगी, सब बताएगी कैसे गलती से गिर गया।
हाँ लता सुन, एक मस्त मछली फंसे कांटे में, तो वहां समय पे पहुंचा।
मैडम ये अंगूठी मेरे बैग में गलती से गिरी, मैंने चोरी नहीं की है मैडम।
ये रही तुम्हारी अंगूठी, आगे की कार्रवाई मैं कर लूंगी। देख, अगर जेल नहीं जाना है ना तो पच्चीस हजार दे, मैं केस रफा दफा कर दूंगी।
इतने पैसे नहीं है मैडम मेरे पास।
तो चल जेल चल।
मैडम अभी नहीं है, मैं घर से लेकर आती हूँ।
ठीक है, अपना एड्रेस और फोन नंबर दे। ठीक है, मैं अभी तुझे जो एड्रेस दे रही हूँ ना, इस एड्रेस पे पैसे पहुंचा देना है। अगर पैसे नहीं दिए ना तो अंदर डाल दूंगी। इसमें सिर्फ तुम्हारी बदनामी है, सोच लेना।
एक बात बताओ, ये जानवी मंगलवाड़ी के जंगल में क्या करने गई थी?
सर हमें तो कुछ पता नहीं, वो जाते वक्त बोल के गई थी कि वो कुसुम के यहाँ पूजा है, वहां जा रही है।
कुसुम का नंबर दो। सर, कुसुम बोल रही है उसके यहाँ कोई पूजा नहीं थी।
मतलब जानवी हमें झूठ बोल के गई थी? पर पर क्यों?
तुम बताओगे? हाँ, हम भी तो ये बात जानना चाहते। उसकी किसी के साथ दुश्मनी थी? कोई नुकसान पहुंचाना चाहता था उसको?
नाही साहेब, माझी सून खूप चांगली होती हो, वो कभी किसी से ऊंची आवाज में बात भी नहीं करती थी। उसका कौन दुश्मन रहेगा सर?
आज तुम कहाँ थे?
ऑफिस में सर।
ऑफिस? छुट्टी के दिन भी बहुत काम करते हो।
हाँ? सर वो ऑफिस में कुछ अर्जेंट काम आ गया था इसलिए गया था।
जाओ।
ये तो सर।
शिरके, ये जानवी अपने फैमिली से क्या छुपा रही थी? क्या चल रहा था उसकी जिंदगी में? हाँ, एक काम करो, फैमिली के पूरे डिटेल्स निकालो और उसके बारे में कॉलोनी में पूछताछ करो।
ठीक है सर।
शुभांगी वही थी जानवी की सबसे अच्छी सहेली, हो सकता है उसे कुछ पता हो।
सर, शुभांगी के काफी मिस कॉल जानवी के फोन पे भी थे। हम्म मैंने सबसे पहले सोसाइटी का सी सी टी वी चेक करा। मैडम, ये शुभांगी कहाँ रहती है?
हेलो, अब मैं कब से वेट कर रहा हूँ। मछली आने वाली थी ना, पैसा लाने वाली थी ना। तूने एड्रेस तो सही दिया था ना कि हर बार की तरह गणेश नंबर दो की जगह गणेश नंबर एक लिख दिया।
अच्छा ठीक है, मैं देखती हूँ। हेलो, कहाँ है तू?
मैडम मैं थाने जा रही हूँ, मेरा रेप हुआ है।
ए सुन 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 सुन, थाने जाने की जरूरत नहीं है। तो एक काम कर, कमाल नगर के नाके पे आके मिल। हाँ,
पैसे मैंने दे दिए।
मैंने तुम्हें जो एड्रेस दिया था तुमने वहां पैसे नहीं पहुंचाए, गलत एड्रेस पर तुमने पैसे पहुंचाए।
मैडम मेरा रेप हुआ है, आप मुझे थाने ले चलो प्लीज।
अच्छा ये बताओ, वो आदमी कौन था?
पता नहीं, मैंने चेहरा नहीं देखा, मेरा चेहरा ढक दिया।
अरे वो नहीं, जिस आदमी को तुमने पैसे दिए वो कौन था?
मुझे रिपोर्ट फाइल करानी है, मुझे थाने ले चलो।
देखो, तुमने उसका चेहरा भी नहीं देखा जिसने तुम्हारा रेप किया है। किसके खिलाफ तुम कंप्लेंट करोगी? हाँ, मेरी बात मानो, घर जाओ और जो कुछ हुआ ना उसे भूल जाओ। इसमें सिर्फ तुम्हारी ही बदनामी होगी।
बोल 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 बोल।
बोल बोल
बोल बोल।
अगं शुभांगी, कुठे होतीस तू? कपड्यांना एवढी माती कशी लागली?
वो मा, मार्केट गई थी तो पैर फिसल गया, गिर गई।
अच्छा शुभांगी, जानवी का किसी ने खून कर दिया।
काय? जानवी की मौत के बाद मैं थोड़ी डिस्टर्ब्ड हूँ आज।
I understand. सोने की कोशिश करना पड़ा, ठीक है? Take your time.
Sir, Janvi की इनिशियल पी एम रिपोर्ट से पता चला है कि उसका मर्डर रविवार को नौ बजे से ग्यारह बजे के बीच में हुआ था।
सर ये देखिए, हिमछाया कॉलोनी के गेट की सी सी टी वी फुटेज।
शिरके, ये वॉचमैन गेट क्यों नहीं खोल रहा है? और मुझे लगता है इसी वजह से जानवी का उसके साथ झगड़ा हुआ होगा और बाद में दूसरे वॉचमैन ने आके गेट खोला। ये दोनों वॉचमैन को बुलाओ।
सर
शिरके, अभी भी एक बात समझ में नहीं आ रही है, ये जानवी इतना सज धज के बीस किलोमीटर दूर मंगलवाड़ी जंगल में क्या करने गई थी? मुझे लगता है मर्डर किसी और इरादे से किया है और दिखाया गया कि लूटमार के इरादे से हुआ है। और वहां हमें जानवी की ज्वेलरी भी नहीं मिली।
और जब मैंने उस पी सी ओ वाले से पूछताछ की तो उसने बताया कि वो कॉल किसी औरत ने किया था। उसका स्केच बन रहा है सर।
शिरके, हो सकता है ये औरत उसी एरिया में रहती हो, ढूंढो उसे।
ठीक है सर।
अरे मैंने कहा ना, उस औरत ने मुझे पैसे नहीं दिए। उन्हें पता गलत दिया होगा, म्हणून ती आली नाही पैसे द्यायला।
हाँ, सारी गलती मेरी ही है। तुम्हारे घटिया प्लान में साथ दे रही हूँ ना, सर्व माझी चुकी है म्हणून।
मेरा साथ देकर तू मेरे ऊपर एहसान नहीं कर रही है। पैसे की जरूरत तो तुझे भी है ना, तो क्या है ना, अच्छी तरह जानता हूं मैं।
अरे वो दूसरा वॉचमैन कहाँ है रवि? उसको भी बुलाया था ना?
साहब मैंने उसको आने के लिए बोला था साहब, लेकिन वो बोला कि उसकी तबीयत खराब है। साहब ये थोड़ा उल्टी खोपड़ी का आदमी है, कभी भी छुट्टी ले लेता है।
उसकी खोपड़ी सीधी करता हूँ मिलने के बाद। एक बात बताओ, उसका जानवी मैडम के साथ कुछ पंगा हुआ था?
हाँ साहब, कुछ दिन पहले उसका जानवी मैडम से झगड़ा हुआ था। रवि जो है साहब वो औरतों के मामले में थोड़ा कमीना है साहब।
ए, ए, तुम अंदर कैसे आए तुम और यहाँ खड़े क्या कर रहे हो तुम?
अरे हम तो सोसाइटी में मेंटेनेंस बिल देने आए थे, दरवाजा खुला रहा तो आ गए।
ऐसे ही आ जाओगे तुम? परमिशन दी है तुम्हें किसी ने? नहीं ना?
ऐसा दरवाजा खुला रखेंगे तो हम क्या, कोई भी चलाएगा।
अरे चौबे, क्या नाटक लगा रखा है भाई? मैडम ये नया है, इसे माफ कर दीजिए। माफी मांग। अबे आंखें फाड़ के क्या दिख रहा, माफी मांगना।
ये रखिए इसको अपने पास।
समझाओ इसको।
जी मैडम, हम समझाते हैं इसको। तब से जानवी मैडम को रवि पे गुस्सा था और रवि को भी जानवी मैडम से खुन्नस थी।
रवि को उठा, उसकी तबीयत ठीक कर दे। उल्टे दिमाग का है तू? हाँ बीमार है तू? हाँ सच बता, जब जानवी कॉलोनी से निकली तो उसके पीछे पीछे गया था ना? तूने मर्डर किया ना उसका?
नहीं, नहीं, नहीं साहब, हम कहाँ मारेंगे भला उसको, हम तो वहां से सीधा घर चले गए थे साहब।
तेरे मोबाइल स्विच ऑफ क्यों था?
बैटरी खत्म हो गई थी साहब, हम अम्मा कसम खा के बोल रहा था, वहां से हम सीधा घर चले गए थे, कुछ नहीं किया हमने।
तूने क्या किया और क्या नहीं पता चलेगा। करे ये गला।
अरे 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 कुछ नहीं किया साहब, आप आप उसके पति मोहित को काहे नहीं पकड़ते हैं?
मोहित का क्या
साहब, वो जितना शरीफ दिखता है ना उतना है नहीं।
मतलब क्या किया उसने?
मतलब वो जानवी मैडम में बहुत ज्यादा शक किया करता था।
हाँ हाँ पक्का।
अरे जानवी कहाँ गई थी? कब से फोन कर रहा हूँ तुम्हें?
वो मैं बस बाजार गई थी।
तो फोन क्यों नहीं उठा रही? किससे बात कर रही थी?
शुभांगी से।
तो मेरे आते ही फोन क्यों कट किया?
मुझे लगा आपको कुछ काम है इसलिए मैंने फोन रखा। आप ऐसे क्यों बिहेव कर रहे हैं?
देख तेरा बाहर कुछ चक्कर चल रहा है तो सीधा बता दे। मुझे तो ऐसा लग रहा है तू मेरे साथ बच्चा ही नहीं चाहती।
प्लीज मोहित ऐसा बोलो ना का, मुझे तुम्हारे अलावा किसी की जरूरत नहीं है। मोहित मुझे सिर्फ तुम्हारे साथ की जरूरत है। अगर तुम भी ऐसे बात करोगे तो मैं पूरी तरह से टूट जाऊंगी। प्लीज मोहित।
संडे को जब जानवी मैडम बाहर गई थी ना साहब, कि मोहित साहब उसके पीछे पीछे गए थे, अपनी आंखों से देखे हम।
चल के पता करो सच बोल रहा है झूठ।
बैठ जाओ।
सर गर्मा गर्म चाय।
सर वो वॉचमैन रवि सच कह रहा था। ये गेट का सी सी टी वी फुटेज। जानवी के घर से निकलने के बाद उसके पीछे जो बाइकर हेलमेट पहन के जा रहा था ना, वो मोहित ही था सर। ये देखिए, उसकी बाइक के नंबर प्लेट से कंफर्म भी हुआ है।
ये मोहित को उठाओ।
ठीक है सर। करने तुम्हें कितनी बार का इतनी शक्कर मत दिया करो सर को।
करने ऐसे मनाओ ना कोई।
मैं मेरे बीवी के पीछे नहीं गया था, मैं मेरे ऑफिस गया था और ये बात मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ।
लेकिन तूने ये बात नहीं बताई कि तेरे बीवी के ऊपर तू शक करता था। हुँ?
सर, मियाँ बीवी में अक्सर ऐसे नोकझोंक तकरार होती रहती है और मैं मेरी बीवी से बहुत प्यार करता था, माँ की तानों से हमेशा उसे बचाया करता था। फिर मैं ऐसा क्यों करूंगा? आप मुझ पे यकीन क्यों नहीं कर रहे हो?
क्यों करे यकीन? हाँ, क्या प्रूफ क्या है तेरे पास? सच क्या है झूठ क्या है हम पता करेंगे। अभी तू जा, लेकिन औरंगाबाद के बाहर नहीं जाना। शिरके इसकी कुंडली निकालो। और वो जानवी की बेस्ट फ्रेंड शुभांगी, उसका क्या हुआ?
सर उसे फोन किया है, आ जाएगी।
और उस स्केच वाली बूढ़ी औरत?
सर उसकी तलाश जारी है, खबरियों को काम पे लगा दिया।
मैडम आपको इतनी बार फोन किया और आप है कि Police स्टेशन आने का नाम ही नहीं ले रही। क्या बात है, आप कुछ परेशान लग रही हैं, कुछ प्रॉब्लम है?
सर, मेरी सहेली जानवी की मौत की वजह से मैं थोड़ी शौक में हूँ सर।
अच्छा, आपको किसी पर शक है? जानवी की फैमिली में सब कुछ ठीक था?
सर, जानवी के घर में कुछ भी ठीक नहीं था सर। उसकी सास कोई भी मौका छोड़ती नहीं थी उसे ताने मारने का। जानवी को अपनी बेटे की जिंदगी से बाहर निकालने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकती थी सर।
लेकिन जानवी की सास उसे ताने क्यों मारती थी?
सर, जानवी लाबाड़ ना तो होती।
सास बहू का रिश्ता ऐसा ही होता है, नोक झोंक तो हर घर में होती है।
हाँ, लेकिन हर घर की बहू का मर्डर नहीं होता ना। आपको अंदाजा भी नहीं है मैडम, आपको जेल हो सकती है। और गलती से भी अगर जानवी के मर्डर में आपका हाथ हुआ और ये बात साबित हुई तो आपको भगवान भी नहीं बचा सकता।
साहेब हे बघा, मैं मानती हूँ मेरी जुबान थोड़ी तीखी है, लेकिन मर्डर वर्डर मैं नहीं कर सकती। माझ्या सुनेची मर्डर मी कशाला करू?
नाटक बहुत अच्छा करती हैं आप। मर्डर किसने किया है किसने नहीं हम पता कर लेंगे। चलो।
Good morning sir.
Good morning
Sir. एक इंटरेस्टिंग बात पता चली है सर, जानवी के मर्डर के दो दिन पहले इस अनुराधा ने अपने बैंक अकाउंट से दो लाख रुपए निकाले थे और जब मैंने उसकी हिस्ट्री चेक की तो आज तक उसने इतना बड़ा अमाउंट नहीं निकाला है।
दो लाख रुपए? इसका मतलब इतनी सारी अमाउंट किसी खास मकसद के लिए निकाली गई।
हाँ सर। और दूसरी इंटरेस्टिंग बात, अनुराधा के कॉल रिकॉर्ड से पता चला है कि जानवी के घर से निकलने के बाद संडे के दिन उसने चंदू यादव को फोन किया था।
चंदू यादव मतलब ये वही है ना जो सुपारी किलिंग केस में अंदर था?
हाँ सर।
हरसुल जेल में था।
हम्म, लेकिन कुछ दिनों पहले बाहर आया सर।
लगता है ये सारा कांड अनुराधा ने किया है। एक काम करो शिरके, अपने खबरों के चंदू के पीछे लगा दो।
ठीक है सर।
तब तक हम अनुराधा की खातिरदारी करें।
बोला बोला काकू बोला।
सांगते साहब, जानवी मेरे बेटे का पीछा नहीं छोड़ती थी, इसलिए मैंने गुस्से से आकर ऐसा किया। मेरे सहेली ने चंदू का नंबर दिया, मैंने उसको सुपारी दी।
हेलो
साहब, चंदू देवीपाड़ा में दिखा है।
ठीक है सर, चंदू का पता चल गया है, देवीपाड़ा में छुपा है।
The end. Chandu कैदियों का बंधु। हाँ, घर की रोटी हजम नहीं होती क्या तेरे को? जेल की रोटी का इंतजाम कर दिया। जानवी का मर्डर तूने किया ना? देख, रविवार दस बजे का तेरा मोबाइल लोकेशन दिखा रहा है, तू मंगलवाड़ी में था। तूने मारा है ना जानवी को?
नहीं साहब, साहब ये बात सच है कि मैंने उसकी सुपारी ली थी और साहब मैं उसके पीछे भी गया था, लेकिन साहब मैं जैसे वहां पहुंचा ना सब गड़बड़ हो गई थी। ये लोग कौन है? इसलिए मैं वहां से भाग गया।
यही औरत थी वो?
हाँ साहब, यही थी।
और दूसरा आदमी, उसका स्केच बनवा सकता है?
जी साहब, बनवा सकता हूँ।
सर ये मोहित संडे को ऑफिस ही नहीं गया था और सर इसके कॉल रिकॉर्ड चेक करें तो पता चला कि किसी रूपाली मोहिते नाम की लड़की के साथ इसका अफेयर चल रहा है और ये बात उसके कलीग ने कंफर्म की है। सर एक और इम्पोर्टेंट बात, मर्डर वाले दिन रूपाली की लोकेशन मंगलवाड़ी जंगल दिखा रही है।
सर सर स्केच बन गया है।
ये आदमी और वो औरत मुझे Police स्टेशन में चाहिए। सर। और रूपाली और मोहित, उनको हिरासत में ले लो।
सर।
सर मैं मैं मानता हूं कि मेरा और रूपाली का अफेयर चल रहा है।
अरे तेरे मानने ना मानने से क्या होगा, तेरा अफेयर तो चल रहा है।
लेकिन सर मी माझ्या बायकोला नाही मारलं।
जिस दिन तेरे बीवी का मर्डर हुआ ना, उस दिन तेरा मोबाइल तू जानबूझ के घर पे छोड़ के गया था, लेकिन तेरे गर्लफ्रेंड ने गलती कर दी, वो मोबाइल वो साथ लेके गई। तुम दोनों ने मिलकर जानवी का मर्डर किया है।
नहीं नहीं सर, आप गलत समझ रहे सर। एक्चुअली सर मुझे मेरे बीवी के ऊपर शक था, मतलब जैसा मेरा अफेयर चल रहा है वैसा मेरे बीवी का भी अफेयर चल रहा होगा, लेकिन इसको यकीन नहीं था। इसको यकीन दिलाने के लिए मैं रूपाली को जानवी के पीछे पीछे लेके गया था।
तुझे बोल रहा था ना इसका पक्का बाहर अफेयर चल रहा है, और एक बार ये साबित हो गया ना इसका अफेयर चल रहा है तो उसको मैं डिवोर्स देके तेरे से शादी कर लूंगा।
और अगर नहीं हुआ तो?
अरे कैसे नहीं हो गए यार, इतनी सुनसान जगह पे इतनी सज धज के किसको मिलने आई है वो?
लेकिन मोहित, यहाँ पर सिर्फ जानवी की गाड़ी है, जानवी नहीं है यहाँ पे।
तुझे यकीन नहीं हो रहा ना, मैं तुझे दिखाता हूँ, चल आजा, तुझे यकीन दिलाता हूँ।
और कहा?
अरे ये जानवी की आवाज है। जा, जानवी।
अरे कुछ तो गड़बड़ है, मुझे तो लगता है। चलो चलते हैं यहाँ से, मुझे बहुत डर लग रहा है। चलो चलो यहाँ से, वरना हम ही फंस जाएंगे। चलो।
और सर फिर आपसे ही पता चला कि जानवी का मर्डर हुआ है।
स्केच दिखाओ इसको। इसको जानता है?
हाँ हाँ सर, ये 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 तो वो वही औरत है, नर्मदा नाम है उसका।
कहाँ रहती है ये?
ये शा, शांति नगर में।
तेरे को पता था ना? पता क्यों नहीं?
सर मुझे लगा कि मैं अगर आपको बोल दूं कि मैं वहां पे मौजूद था तो तो सर आप मुझे ही कातिल समझते थे ना।
तो अभी भी मैं समझ रहा हूं तू कातिल है।
नहीं सर,
खुद का चक्कर चल रहा है और बीवी के ऊपर शक लेता है। हाँ, तूने तेरे बीवी का पीछा किया, तू मर्डर स्पॉट पे मौजूद था, तुम दोनों ने मिलकर जानवी का मर्डर किया है।
सर लेकिन हमने मर्डर नहीं किया, हम कातिल नहीं है सर।
हर कातिल यही कहता है, लेकिन इस बार हम कहेंगे तू कातिल है।
नहीं सर, हमने कुछ नहीं किया है।
अरे क्या हुआ, डर क्यों गई? मैं ही तो हूँ। और वैसे मैं ऋषभ को सुला कर आया हूँ, तो ये सब काम वाम छोड़ दो और चले। अरे शुभांगी क्या हुआ, इतना परेशान क्यों हो तुम?
राजेश, मैं तुमसे कई दिनों से कुछ कहना चाह रही थी।
अरे शुभांगी क्या हुआ, बताओ मुझे, क्या बात है?
उस दिन अंगूठी बैग में चली गई थी, Police वाले लेके गए, पर
मैंने चोरी नहीं की मैडम।
अगर तुझे जेल नहीं जाना ना तो पच्चीस हजार दे, मैं केस रफा दफा कर दूंगी। इस एड्रेस पे पैसे पहुंचा देना।
जब वापस आ रही थी तो रास्ते में किसी ने घसीट कर मुझे।
तुझे तो अभी छूने की भी इच्छा नहीं हो रही मुझे।
Janvi और शुभांगी ने कभी सोचा भी नहीं था कि जिंदगी उन्हें इतने भयानक रंग दिखाएगी। हमारे देश में कई औरतें बदनामी के डर से अपने ऊपर हुए जुर्म को छुपा जाती हैं और अगर वो किसी को बता भी दें तो उन्हें गलत समझा जाता है। अब शुभांगी के साथ जो हुआ उसमें शुभांगी की क्या गलती थी, लेकिन शुभांगी के लिए न्याय की गुहार कौन लगाएगा, उसे कौन इंसाफ दिलाएगा, और उसे इंसाफ मिलेगा भी या उसके साथ हुए जुर्म को भी यूं ही भुला दिया जाएगा।
और कितना झूठ बोलेंगे आप? जानवी को क्यों मारा आपने?
साहब, मैं नहीं मारला जानवीला, उल्टा मैं उसकी मदद कर रही थी। वो मेरे पास संतान प्राप्ति की पूजा के लिए आई थी। ये पूजा एकांत में की जाती है, इसीलिए मैंने उसे मंगलवाड़ी के जंगल में बुलाया था। और ये पूजा है ना, काली साड़ी पहन के की जाती है। वो झाड़ियों में साड़ी पहनने गई और किसी ने उसे मार डाला।
क्या मस्त कहानी सुनाई है आपने, वाह। ये जो कहानी है ना, serial वालों को भेजो, एकदम हाई टी आर पी show बनेगा।
साहब, मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ।
इसे पहचानती हैं?
नहीं, नहीं जानती।
पक्का?
हाँ, नहीं जानती।
आपने हमें बताना चाहिए था।
सर, उस लेडी कांस्टेबल ने मुझे मना किया था और मैंने उस आदमी का चेहरा भी नहीं देखा था।
फिर भी आपने क्राइम रिपोर्ट करनी चाहिए थी। हाँ, हम हमारे तरीके से ढूंढ लेते गुनहगार को। नाम क्या बताया वो लेडी कांस्टेबल ने?
सर, नाम मैंने पूछा नहीं और उन्होंने बताया भी नहीं।
क्या हुआ है?
सर वो
तुमने मारा? हाँ, शर्म नहीं आती औरत पर हाथ उठाते हुए? इनके साथ जो कुछ भी हुआ उसमें इनकी गलती नहीं थी, तुमने साथ देना चाहिए था उनको, उल्टा मार रहे हो। इसके बाद में हाथ उठाया ना, पहले तुमको अंदर कर दूंगा, समझे? आप वो घर दिखा सकती है हमें जहां आपने पैसे दिए थे?
जी सर।
साहब ये तो कमलेश है, चोर है, झोल करके पैसे कमाओ और दारू में उड़ाओ, इसे तो बस यही आता साहब।
कहाँ रहता है कमलेश?
साहब ये तो शांति नगर अपनी माँ के साथ रहता है।
शांति नगर?
हाँ।
ये खोली नंबर पैंतालीस और इसकी माँ का नाम नर्मदा, ये वही है क्या?
साहब आपको तो सब पता पहले से, मैं और क्या बताऊँ।
मैडम, यहीं पे मैंने उस आदमी को पैसे दिए थे।
उस औरत का मोबाइल नंबर है तुम्हारे पास?
हाँ।
करड़े नंबर और करंट लोकेशन पता करो।
ओके मैडम, बोलिए।
नहीं नहीं।
आपने देखा क्या नितिन को?
नहीं नहीं
नहीं। आपने देखा मेरे पोते को? अरे देवा कुठे? अरे बाळांनो, माझ्या नातवाला बघितलं का, नितीनला?
कौन वो हलवाई? <laughs> नहीं नहीं देखा।
अरे अजी देखो, कहीं किसी दुकान पे समोसा तल रहा होगा।
कुठे गेला असेल? साहेब, बरं झालं तुम्ही आलात। मेरा पोता नहीं मिल रहा है, कल रात से वो घर ही नहीं आया। मला वाटलं मित्राकडे असेल, पण तिथेही नहीं है। मुझे बहुत चिंता हो रही है।
अपने बेटे कमलेश से पूछा आपने?
वो तो निकम्मा है, उसे क्या पूछूं?
ये है ना आपका निकम्मा बेटा कमलेश। पहली बार जब आपको स्केच दिखाया था हमने तो आपने पहचानने से मना कर दिया था।
साहेब माफ करा मला, मी सगळं सांगते तुम्हाला।
चला मैडम सांगा था।
साहेब सांगते सगळं। मेरा बेटा कमलेश और मैंने जानवी के गहने चुराने का प्लान बनाया था, लेकिन साहब मेरा यकीन करिए, हमने नहीं मारा।
अरे और कितना नाटक करेंगी आप, हमें आपके घर की तलाशी लेनी है। ज्योति बस।
मैडम ये नंबर अभी इधर ही एक्टिवेट दिखा रहा है और ये लता राणे के नाम से रजिस्टर है।
लता राणे, देखते हैं इस घर में।
मैडम यही वो कांस्टेबल है।
लता कौन आएगा?
मैडम इसी आदमी को मैंने पैसे दिए थे।
राणे तुम
पकड़ो इनको।
तुझी बायको कधी जॉईन झाली रे डिपार्टमेंट मध्ये? हाँ ये तो तूने देखा है इसके पहले इसको? करे तूने देखा है रेंट का यूनिफॉर्म? बोल। हम्म
साहब माफ करा मला, माफ कर। ऊपर की कमाई कमाने के लिए हम लोग नाटक करते थे, बाकी कुछ नहीं। कुछ नहीं।
और ये शुभांगी का रेप क्यों किया?
हाँ?
शुभांगी का रेप क्यों किया?
कौन शुभांगी?
शुभांगी का रेप क्यों किया? याद आई शुभांगी? क्यों किया रेप? क्यों किया रेप?
बताता हूँ बताता हूँ।
बता।
सर, सर मैंने कुछ नहीं किया, मैंने सिर्फ उससे पैसे लिए थे।
तो तूने पैसे लिए और ठीक दस मिनट बाद उसका रेप हुआ। ये इत्तेफाक की बात तो नहीं? हाँ? हाँ? योगा योगा बोल, रेप किया ना तूने?
बताता हूँ, मैंने रेप किया।
शर्म नहीं आती तेरे को? हाँ? तुझ्यासारख्या लोकांमुळे डिपार्टमेंट बदनाम होतं।
सर, जिस चौराहे पे ये दोनों लोगों को बेवकूफ बनाते थे, मैंने वहां का सी C T V footage check किया। जिस दिन जानवी का मर्डर हुआ उस दिन उसी चौराहे पे इस आदमी ने जानवी के साथ बदतमीजी की थी।
हाथ कैसे लगा?
तो तूने उसका भी मर्डर किया? हाँ,
उस केस से मेरा कुछ लेना देना नहीं, सच्ची बताता हूँ। मैं, मैं, मैं उसके ऊपर गुस्सा था।
हाँ, इतने कांड करता है और बोलता है मैंने कुछ नहीं किया।
काय नाही केलं, काय नाही केलं।
हाँ,
सर, किसका बैग है ये?
ये
किसका बैग है ये?
ये ये नहीं हो सकता।
बेटा, आपको पता है ये किसका बैग है?
आ गया होश? हाँ, तूने और तेरे माँ ने जानवी को बुलाया था ना मंगलवाड़ी जंगल में?
हाँ साहब, हमने बुलाया था लेकिन हमने मारा नहीं है साहब।
सर, इसका बेटा नितिन पकड़ा गया है, जानवी के जेवर मिले हैं उसके पास।
मला माफ कर आजी, मैंने आजी के और बाबा की बात सुन ली थी। अगर वो जेवर बाबा के हाथ लग जाते तो फिर से सारे पैसे दारू में उड़ा देते, हमें कुछ भी नहीं मिलता। स्कूल की फीस, किताबें, यूनिफॉर्म, कुछ भी खरीदने के पैसे नहीं थे। इसलिए मैं सोचा उन दोनों से पहले क्यों ना मैं उसको लूट लूं, ताकि मैं स्कूल जाकर पढ़ लिख कर ज्योति को और आजी को अच्छी जिंदगी दे सकूं। इसलिए मैं उस दिन मंगलवाड़ी के जंगल में पहले से ही था, लेकिन मैं बहुत कमजोर पड़ गया था, मुझे डर लगने लगा था और फिर मैंने उसे मार डाला। मैं सोच ही रहा था कि ये सारी बातें आजी को कैसे बताऊं, पर Police हमारे घर तक पहुंच गई और डर के मारे मैं वहां से भाग गया।
देखो, तुम्हें अभी बाल सुधार घर भेजा जाएगा। वहां जिंदगी तुम्हें एक मौका देगी सुधरने का, तुम्हें डिसाइड करना है। हाँ, कभी सोचा था तुम दोनों जेल में जाने के बाद तुम्हारी पोती ज्योति का क्या होगा? हाँ, कळलं? घेऊन जायला ले जाओ।
हवलदार राणे को रिश्वतखोरी, धोखेबाजी और बलात्कार के इल्जाम में सजा मिली। मन में सवाल आता है ना कि पंद्रह साल के बच्चे में ऐसे असामाजिक ख्याल कैसे आते हैं? वो कैसे सोचते हैं कि वो किसी और को तकलीफ पहुंचाए, जुर्म करे? पर अगर कारण ढूंढा जाए ना तो त्रुटि उनके परिवार में ही नजर आ जाती है। क्या इसका कारण गरीबी हो सकता है?
बिल्कुल भी नहीं। गरीबी किसी इंसान को कभी गुनहगार नहीं बनाता, बल्कि बच्चा बचपन में अपने आसपास क्या माहौल देखता है, उसके माँ बाप उसके आसपास क्या बर्ताव करते हैं, खुद की जिंदगी में वो क्या निर्णय लेते हैं, ये बच्चे के भविष्य का निर्माण करता है। आमतौर पे माँ बाप को जो सही लगता है वो बच्चे को सही लगता है, बड़ों को जो गलत लगता है बच्चों को वो गलत लगता है। इसलिए बहुत जरूरी है कि अपने बच्चों की बहुत अच्छे से सोच समझ के परवरिश की जाए, क्योंकि एक छोटी सी चूक उनकी जिंदगी बर्बाद कर सकता है। सवाल यह है कि क्यों एक इंसान दूसरे इंसान के साथ गलत करते हुए नहीं हिचकता? जब एक इंसान के साथ गलत होता है तो दूसरा इंसान क्यों नहीं बोलता? तो चलिए एक सतर्क और सजग समाज की आशा के साथ मैं दिव्यांका त्रिपाठी दहिया लेती हूं आपसे विदा। फिर मिलूंगी एक नए केस के साथ, तब तक देखते रहिए crime patrol satark, women against crime. एक औरत पर वार, अब हर औरत का भार। जय हिंद।
Crime patrol के और भी दिलचस्प कहानी देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना न भूलें।